Welcome back friends, welcome to our study channel move on study. तो फ्रेंड्स आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल मूव ऑन Study में। फ्रेंड्स आज मैं आप लोगों का जो पेपर यानी कि 28 July 2024 को जो फर्स्ट shift में English, Hindi, Bangla यानी ये सभी का जो general paper यानी कि लैंग्वेज पेपर का जो क्वेश्चन आया था उसके रिगार्डिंग मैं फ्रेंड्स आप लोग के बीच वीडियो लेके आऊँ। ये जो फ्रेंड्स क्वेश्चन जो है सबसे पहले मैं thank you देना चाहता हूँ अपने मित्र फ्रेंड्स रोहित कुमार को, जिन्होंने अपना बहुमूल्य समय निकाल के हमारे लिए क्वेश्चन को बताया ये आप लोगों के लिए। तो सब सबसे पहले thank you so much Rohit Kumar, जिन्होंने आपने हमें क्वेश्चन को बताया सभी के लिए। तो फ्रेंड्स उसके अकॉर्डिंग जो क्वेश्चन आया था वो मैं आप लोग के बीच बता रहा हूँ। सबसे पहले जो क्वेश्चन पूछा गया था फ्रेंड्स आप लोग का इजी टू मॉडरेट था। क्वेश्चन का जो लेवल था इजी टू मॉडरेट था, बेस्ड ऑन सिलेबस था, इजी टू मॉडरेट और बेस्ड ऑन सिलेबस। अगर कोई विद्यार्थी अच्छे से पढ़े हैं तो वो 180 में कम से कम 140 प्लस कर सकते थे अकॉर्डिंग टू रोहित। क्लियर है? चलिए मैं अब देखता हूँ सिलेबस में किस टाइप्स का कल क्वेश्चन पूछा गया। सबसे पहले फ्रेंड्स आप लोगों को मैं बताना चाहता हूँ आइडियम्स एंड फ्रेजेस यानी कि आइडियम्स एंड फ्रेजेस से जो क्वेश्चन पूछा था, आइडियम्स एंड फ्रेजेस से जो क्वेश्चन पूछा था वह चार से पांच क्वेश्चन पूछा था, याद रखिएगा। यानी आइडियम्स एंड फ्रेजेस से जो क्वेश्चन पूछा था वह चार क्वेश्चन पूछा था, चार से पांच क्वेश्चन पूछा, ये याद रखेंगे। जिसमें टू ब्लैक एंड ब्लू, जिसमें टू ब्लैक एंड ब्लू से रिलेटेड क्वेश्चन था। फिर एक्टिव पैसिव, एक्टिव पैसिव से भी कम से कम देखिए मैं लिख देता हूँ, एक्टिव पैसिव से जो क्वेश्चन पूछा वह सात से आठ क्वेश्चन पूछा था, जिसमें क्वेश्चन ये था, कुछ कुछ याद है उन, उनके according, do you know the Radha से, do you know the Radha से, ये भी क्वेश्चन पूछा था। फिर फ्रेंड्स डायरेक्ट और इन डायरेक्ट और इनडायरेक्ट स्पीच यानी नारेशन से भी सात आठ क्वेश्चन पूछा था, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट स्पीच से सात आठ क्वेश्चन पूछा था। वही फ्रेंड्स बात करते हैं नेक्स्ट का। तो नेक्स्ट में आप लोगों का फिक्स्ड पैसेज पूछा था, फिक्स्ड पैसेज पूछा था। उसके साथ साथ आप लोगों को मैं ये भी बताना चाहता हूँ फोनोटिक्स यानी कि फोनेटिक्स वर्ड्स पूछा था, यानी मैंगो को फोनेटिक्स में कैसे लिखा जाता ये भी था। फिर पैसेज के रिगार्डिंग यानी दो को, दो पैसेज था जिसमें कि दस क्वेश्चन का क्वेश्चन पूछा गया था, ये पैसेज के रिगार्डिंग क्वेश्चन। फिर हिस्ट्री यानी कि हिस्ट्री ऑफ English यानी हिस्ट्री ऑफ English से लिटरेचर क्वेश्चन था जो कि सात से आठ क्वेश्चन था, हिस्ट्री ऑफ English का लिटरेचर क्वेश्चन, क्लियर है। फिर फोनेटिक्स का क्वेश्चन था, पाँच से लेकर छः क्वेश्चन था। फिर लिटरेचर के अकॉर्डिंग क्वेश्चन था। फिर बात करते देखिए कॉमन एरर से, फ्रेंड्स मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कॉमन एरर से जो क्वेश्चन आया था, कॉमन एरर से सात से आठ क्वेश्चन आया था, ये भी याद रखिएगा। एंटोनम और सिनोनम से भी कम से कम दस क्वेश्चन आया था। एंटोनम और सिनोनम से कितना क्वेश्चन था, दस क्वेश्चन था। देखिए एंटो और सोनोस मिला के टोटल दस क्वेश्चन था। आइडियम्स फ्रेजेस आपका कुल कितना क्वेश्चन था, चार से पांच क्वेश्चन था, क्लियर है, जिसमें टू ब्लैक एंड ब्लू के रिगार्डिंग क्वेश्चन था। और कंप्रेंशन पैसेज से भी क्वेश्चन पूछा था, यानी पैसेज के रिगार्डिंग भी क्वेश्चन कुछ ज़्यादा पूछा था। ये आप लोग का था पैसेज से दो पैसेज पूरा था फुल, जो कि टेन क्वेश्चन का था। बात करते हैं लिटरेचर का, तो फ्रेंड्स लिटरेचर की अगर हम लोग बात करते हैं तो देखिए तो literature में सबसे पहले महेश दत्ताणी का जन्म कब हुआ था, शायद इसका 1948 आंसर बताया गया। फिर जॉन किट्स के बारे में क्वेश्चन पूछा गया था, जॉन किट्स के बारे में पूछा गया था। फिर थ्री नोबल यानी कि तीन नोबल पूछा गया था, जिसमें डॉक्टर फॉस्लेट्स के बारे में पूछा था, डॉक्टर फॉस्लेट्स के बारे में पूछ रहा था। फिर फ्रेंड्स इसके साथ साथ उन्होंने ये भी बताया, ड्रामा पूछा था जो कि जर्मन, जर्मन से रिलेटेड कुछ था। फिर द टेम्पलेस्ट, द टेम्पलेस्ट के बारे में बताया जो कि विलियम शेक्सपियर ने लिखा था। फिर कॉल्ड ऑन, देखिए एक प्रीपोजिशन पूछा था, यानी प्रीपोजिशन जो पूछा था called on, call off and called on के बारे के रिगार्डिंग पूछा था। फिर सेंटेंस इंप्रूवमेंट्स के तीन क्वेश्चन था। फिर फ्रेंड्स मैं आप लोगों को ये भी बताना चाहता हूँ, देखिए फैक्ट से रिलेटेड क्वेश्चन था, यानी फैक्ट से रिलेटेड क्वेश्चन था। फिर कैरेक्टर्स, कैरेक्टर्स से रिलेटेड क्वेश्चन था। फिर स्टेटमेंट बेस्ड भी क्वेश्चन था, स्टेटमेंट बेस्ड भी क्वेश्चन था। वही बात करते हैं, देखिए इंग्लिश से कॉम्बिनेशन का भी क्वेश्चन था। और इसमें देखा जाए तो ड्रामा का मैं डिस्कस कर ही दिया हूँ, यानी कि देखिए ड्रामा में आपका था विलियम शेक्सपियर से क्वेश्चन था और महेश दत्ताणी का भी क्वेश्चन था। देखिए महेश दत्ताणी का भी क्वेश्चन था जो आप लोग का रिगार्डिंग ये लिख रहा है, देख लीजिए महेश दत्ताणी से भी क्वेश्चन था, यानी इसका जन्म कब हुआ था, शायद 1948 बताया गया। विलियम शेक्सपियर के रिगार्डिंग क्वेश्चन था द टेम्पलेस्ट विल और क्रिस्टोफर मार्लोन, यानी क्रिस्टोफर मार्लोन से रिगार्डिंग भी क्वेश्चन हमें बताया गया। तो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का ओवरऑल रिव्यू जो कि फ्रेंड्स आप लोग के बीच हमारे मित्र बताया। अगर फ्रेंड्स आज अगर आप लोग आज पेपर दे रहे हैं तो आप लोग भी कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए किस टाइप का पेपर आ रहा, तो मैं उसके रिगार्डिंग मैं वीडियो अपलोड कर दूंगा। चलिए thank you so much, please subscribe my YouTube channel move on study. Friends अगर अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। इसके बाद फ्रेंड्स आप लोग इसी चैनल पर जेटेट पढ़ाने वाला हूँ सभी सब्जेक्ट का। तो चलिए thank you so much, please subscribe my YouTube channel move on study. Thank you so much.